तो हेलो स्टूडेंट्स, तो चलिए आज हम लोग फिर से आ, अपनी जो सीरीज ऑफ लेक्चर चल रही है JEE Mains के लिए, तो आज हम लोग कोलिजन मैकेनिक्स, कोलिजन और ग्रेविटेशन और Circular Motion, इन तीन टॉपिक्स के सवाल जो JEE Mains 2020 में के जनवरी सेशन में आए हैं उनको करने वाले हैं। और क्वेश्चन का लिंक आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। Again try to solve it by your own and if you get stuck then try to look at the solution. And even if you solve it completely, please look at the solution at least once, because I will be asking so many conceptual things in the, uh, in the process of solving the problem, so that it can, you know, make your concepts clear, crystal clear. Fine, okay. अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो आप कमेंट में कमेंट कर, कमेंट बॉक्स में आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चलिए, तो पहला सवाल क्या कह रहा है आपका? The first question is, Uh, the satellite of mass m is launched vertically upwards with an initial speed u from the surface of the earth. After it reaches a height r, it ejects a rocket of mass m by 10 so that, that subsequently the satellite moves to the circular orbit. The kinetic energy. देखो बेटा क्या कर रहा है ऑफ द रॉकेट इज. तुमने कहा कि एक प्लैनेट है, इस प्लैनेट से एक सैटेलाइट को वर्टिकली फायर किया गया है। पहली बात, वर्टिकल फायर का मतलब, फायरिंग का मतलब क्या होता है? वर्टिकल फायरिंग का मतलब, मान लो मुझे इस पॉइंट से फायरिंग करनी है, तो वर्टिकल फायरिंग मतलब कौन सा डायरेक्शन? ये डायरेक्शन, ये डायरेक्शन या ये डायरेक्शन? ये डायरेक्शन नहीं, ये डायरेक्शन। बेसिकली रेडियल डायरेक्शन होता है, रेडियल डायरेक्शन में फायरिंग होती है, इसको वर्टिकल कहते हो, है ना, इसको वर्टिकल कहते हो। हाँ, अगर आप सरफेस पे बात करते हैं तो वो सिर्फ ऊपर दिखता है क्योंकि आप अर्थ के कर्वेचर को कंसीडर नहीं करते, that is a different part of the story all together. तो ये दोनों नहीं होगा। अब मान लेते हैं कि यही फायरिंग यहाँ से हुई है, तो ऐसे फायरिंग होगी। अब जहाँ, अब ये आर डिस्टेंस पे जब ये अर्थ के सरफेस से होता है तो हम चाहते हैं कि ये एक ऑर्बिट पकड़े अर्थ के चारों तरफ। अब अगर इसको ऑर्बिट पकड़ना है तो सोचो ढंग से क्या होनी चाहिए। एक तो इसके पास ऑर्बिटल स्पीड होनी चाहिए, अगर कुछ नहीं होता तो ये ऐसे जाता और फिर वापस हो सकता है आ जाता, उस पॉइंट पे आए, इसकी जरूर, ये गारंटेड नहीं है, बट ठीक है। बट अगर ये वापस आ रहा है और हम नहीं चाहते ऐसा हो, हम तो चाहते हैं कि एक सर्कुलर ऑर्बिट पकड़े, तो हमें इसको एक ऑर्बिटल स्पीड देनी होगी। प्लस ऑर्बिट, अच्छा पहले ऑर्बिटल स्पीड के बारे में बात कर लिया, कितनी स्पीड देनी होगी? Mass of satellite into v square by r, centripetal force कहां से मिलेगा? Radius of the orbit is equal to g mass of earth into mass upon r square. जो पुल है वही फोर्स उस पर परपेंडिकुलर लगेगा और वो उसको सर्कल में घुमाने लगेगा। तो आर ने आर को मार दिया, एम ने एम को मार दिया, so v is equal to under root of G M E over r. ये वेलोसिटी चाहिए सैटेलाइट को टेंजेंशियली, है ना, इस पॉइंट पे इतनी ऑर्बिटल स्पीड होनी चाहिए तभी वो सर्कल कर सकता है, पहली चीज। दूसरी बात कि रेडियली भी तो ये जा रहा था, That radial velocity need not to be zero, that will depend on कि u की वैल्यू क्या थी। तो रेडियली भी आपको उसको जीरो करना है, otherwise the path would have been complicated, some elliptical sort of thing. We don't want that, right? We want that to move in a circle. So let's solve it now. तो हमारे दो पर्पस, हमें दो काम करने हैं। एक तो हमें इसको टेंजेंशियल वेलोसिटी इतनी दे देनी है और एक radially we have to stop it. और ये काम करने के लिए हम क्या करते हैं, एक्सप्लोजन करवाते हैं वहां पे, है ना, हम रॉकेट फेंकते हैं बाहर उसके। तो रॉकेट फेंकोगे बाहर, पहली बात रॉकेट किस डायरेक्शन में फेंकोगे, आपका काम क्या है कि सैटेलाइट पहले ऐसे जा रहा था, अब सैटेलाइट को आप चाहते हो इस डायरेक्शन में वेलोसिटी मिल जाए, तो आपको दो काम करना है। एक तो आपको परपेंडिकुलर उसको वेलोसिटी भी देनी है जो कि ऑर्बिटल वेलोसिटी स्पीड के बराबर होगा, और दूसरा, दूसरा इस डायरेक्शन में जो ऑब्जेक्ट जा रहा था, सैटेलाइट जा रहा था, उसको रोकना भी है। तो सोचो अगर हमें इस डायरेक्शन में वेलोसिटी चाहिए तो मैं रॉकेट को ऐसे फेंकूं तो थ्रस्ट इस पे उस डायरेक्शन में मिलेगा, और दूसरा अगर हमें इस डायरेक्शन की वेलोसिटी को रोकनी है तो फोर्स इधर चाहिए, तो मतलब रॉकेट को ऐसे फेंको, मतलब इस डायरेक्शन में रॉकेट को लॉन्च करो, एक इस डायरेक्शन में, मतलब रॉकेट इस डायरेक्शन में ऐसे लॉन्च हो जाएगा। मान लेते हैं ये we one था, ये we to था, और यहाँ पे मान लेते हैं कि सैटेलाइट we रफ्तार पे थी और ये यू था, इसे लॉन्च किया गया। अब हमें kinetic energy of the rocket पूछा है, तो that will be half m into V one square plus V two square. अब हमें we one भी निकालना है और we to भी निकालना है, ये सवाल कह रहा था। तो कैसे निकालोगे, चलो करते हैं। सबसे पहले क्या करोगे, मोमेंटम कंजर्व कर लेते हैं। भाई एक्सप्लोजन के दौरान मोमेंटम कंजर्व रहेगा क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स नॉन इंपल्सिव है, ड्यूरिंग कोलिजन उसका कोई रोल नहीं होगा, ठीक है। तो आओ मोमेंटम कंजर्व करते हैं। इस लाइन पे अगर मोमेंटम कंजर्व करोगे तो इस लाइन पे तो कोई वेलोसिटी थी ही नहीं सैटेलाइट की, पहले दो टुकड़े हुए, तो जब वेलोसिटी नहीं है तो एम वन we one बराबर एम टू we to, तो m upon ten into V one is equal to nine M upon ten into V two, into, इसको मान लो वेलोसिटी we orbital है ना, तो वी ऑर्बिटल की वैल्यू कितनी थी, under root of G M E over R, है ना। ओके, आर की जगह पे रेडियस कितना हो जाएगा, टू are, है ना, आर ये और आर हाइट पे ऐसा हो रहा है। तो हमने एम को कैंसिल आउट कर दिया, तो we one बराबर कितना हो जाएगा, ये टेन से टेन भी चला गया, सो we one की वैल्यू कितनी हो जाएगी बेटा, nine under root of G M E over two R. और दूसरा कंपोनेंट कैसे निकालोगे, इस डायरेक्शन मोमेंटम कंजर्व कर लो। तो क्या शुरू में रफ्तार कितनी है इसकी, यहाँ पे v मान लिया हमने, तो टोटल का total satellite m into v से जा रहा था, डर आया यहाँ से ढा फटा, तो उसमें एक सैटेलाइट का एक टुकड़ा जो नाइन एम बाई टेन वाला टुकड़ा था वो रुक गया, और एम बाई टेन जो है वो आगे की तरफ जा रहा है।
कितनी वेलोसिटी से, v2 से प्लस जीरो, है ना, क्योंकि ये तो रुक गया हुआ है नाइन एम बाई टेन वाला, इसने इसको कैंसिल आउट कर दिया। So v2 is equal to ten v. अब देखो, अब हमें v निकालना है क्योंकि हमारे पास v नहीं है, तो v कैसे निकालोगे, यहाँ से यहाँ तक एनर्जी कंजर्व कर लो, और वो भी लिख लेते हैं एनर्जी कंजर्वेशन की इक्वेशन। क्या लिखोगे, हाफ मास ऑफ सैटेलाइट जो कि कैपिटल एम था इनटू you square शुरू में minus g mass into mass of earth upon capital R is equal to half M V square minus G M into mass of earth upon two R. M throughout cut गया, so u squared upon two minus G M E upon R plus G M E upon two R, तो ये क्या हो जाएगा minus G M E upon two R is equal to V square by two. बस अब क्या था, अब we square की वैल्यू कितनी आ गई तुम्हारी, देखो ढंग से, V square is equal to U square minus G M E upon R. ठीक है, इसको उठा के यहाँ पे रख देते हैं। अब हमारे पास सैटेलाइट की वेलोसिटी के दोनों कंपोनेंट है, we one भी है, सॉरी रॉकेट की वेलोसिटी के दोनों कंपोनेंट है, we one भी है और we to भी है। अब हमें kinetic energy of the rocket चाहिए, तो kinetic energy of the rocket क्या लिख लोगे, half M V one square plus V two square, और एम कितना था, M by ten, V one square कितना हो जाएगा, यहाँ से देखो eighty one G M E upon two R plus U square minus G M E upon R, G M E upon R, और इंटू हंड्रेड भी, टेन की का स्क्वायर करोगे तो इंटू हंड्रेड। बोलो क्लियर एकदम, समझ आई बात? बस अब इसको सॉल्व वॉल्व करना है, आंसर आ गया आपका। K E is equal to M upon twenty, U square बाहर ले लीजिए, इधर कर लीजिए, और प्लस, टू आर यहाँ से कॉमन ले लेते हैं, तो टू आर एलसीएम हो गया eighty one G M E minus, कितना हो जाएगा टू हंड्रेड ना, two hundred G M E. अब ये क्या आ जाएगा, M by twenty U square minus one hundred nineteen G M E upon two R. So यहाँ से एक्चुअली आंसर जो दिया है आपका वो <clears throat> आ, कुछ, सॉरी यहाँ पे हंड्रेड भी होगा ना, ये हंड्रेड इससे ही मल्टीप्लाई होगा ना, सो इसको आप हंड्रेड you square लिखो, आंसर जो दिया वो फाइव एम माइनस मल्टीप्लाई किया है, तो इसलिए आप इसको हंड्रेड बाहर निकाल लीजिए, और हंड्रेड बाहर निकालेंगे तो कितना आ जाएगा ये, जैसे ही हंड्रेड बाहर निकालोगे ये आपका हो जाएगा m by twenty five M into U square minus one hundred nineteen G M E upon two hundred R, and this is the answer to the problem. बोलो क्लियर है? I hope आपको समझ में आया होगा। चलो क्वेश्चन नंबर टू करते हैं। हालांकि ये क्वेश्चन जेईई में नहीं आया था, बट मैंने जानबूझकर डाला है ताकि मैं आपको सर्कुलर ऑर्बिट और मैं आपको एलिप्टिकल पाथ में थोड़ा अंतर समझा सकूं, ठीक है, आपको समझ में आए इसलिए मैंने डाला है। सवाल मैं आपके लिए पढ़ देता हूं। An Earth satellite is revolving in a circular orbit of radius A with velocity v naught and mass of the Earth is m. A gun in the satellite is directly aimed towards the Earth. मतलब समझो क्या कह रहा है, and the bullet is fired from the gun with a muzzle velocity v naught by 2. एक एक लाइन इंपॉर्टेंट है इस सवाल का, देखो ढंग से क्या कह रहा है कि अर्थ के चारों तरफ, अर्थ को पॉइंट मास मान ले रहा हूं, और इसको चारों तरफ एक सैटेलाइट जो है वो ऑर्बिट कर रहा है इसको, ठीक है। अब क्या हो रहा है, जब ये सैटेलाइट ऑर्बिट करता और अर्थ इसके सेंटर पे था, चूंकि सर्कुलर पाथ है, तो इसमें समझो कि ये जो सैटेलाइट जहां पे भी है, इस सैटेलाइट पे एक बंदूक की नली ल-, बंदूक है लगी है, और जिसकी नली जो है वो अर्थ के रेडियस की तरफ पॉइंट कर रही है, और फायरिंग इस तरह से हो रही है। अब जाहिर सी बात है फायरिंग रुक के तो करेगा नहीं सैटेलाइट, सैटेलाइट तो कॉन्टिन्यूअसली मोशन में है। तो अब वहां पर उन्होंने इसलिए मजल वेलोसिटी डिफाइन की है। मजल वेलोसिटी क्या होता है कि अगर चलती हुई बंदूक से फायरिंग हो रही है, सुनना आप ढंग से, then muzzle velocity is defined at the velocity of the bullet with respect to gun and with respect to the state of gun after firing. मतलब अगर मान लेते हैं कि बुलेट चल रही थी तो बुलेट की फायरिंग के बाद जो स्पीड हो जाएगी उस स्पीड के रिस्पेक्ट में बुलेट की क्या वेलोसिटी थी, ये मजल वेलोसिटी होती है। तो चूंकि सैटेलाइट का मास उन्होंने बहुत ज्यादा दे दिया हुआ है, इसलिए सैटेलाइट की वेलोसिटी पे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, वो पहले भी वही था और बाद में भी वही था। बट जाहिर सी बात है मजल वेलोसिटी तो we not by two, मतलब सैटेलाइट को तो इसकी रफ्तार we not by two देखी, बट चूंकि सैटेलाइट खुद भी we not से चल रहा था, which is orbital speed, that is a different part of the story all together, but ये we not से चल रहा था और ये we not by two से फायर कर दिया गया। अब आपसे पूछा, अब सोचो होगा क्या, तो कुछ ना कुछ रियल वेलोसिटी कुछ ऐसे बन के आई होगी, तो कुछ ये ऐसे जाएगा इस ये अर्थ के चारों तरफ, और कुछ ये ऐसे एक एक ऑर्बिट पकड़ लेगा और ऊपर की तरफ इस तरह से जाएगा पाथ इसका, है ना। तो इसलिए आपसे उन्होंने पूछा मैक्सिमम डिस्टेंस क्या होगा, ये क्या होगा। सोचो अगर कोई भी पार्टिकल, कोई भी ऑब्जेक्ट अगर किसी, अ, के तरफ एलिप्टिकल पाथ में घूमता है, तो what does, what is the Kepler's law? Kepler's law says that all the satellites revolve around the Planet in an elliptical orbit in such a way that planet is at one of its foci. किसका फोसाई? एलिप्टिकल ऑर्बिट जो बनाना एलिप्टिकल ऑर्बिट, उसके एक फोसाई पे प्लैनेट होता है, ठीक है। तो अब अगर बुलेट एलिप्टिकल पाथ पकड़ रही है तो उसके एक फोसाई पे तो अर्थ का सेंटर था। एंड मेरी बात अब ढंग से सुनना बेटा कि अगर ऐसा कुछ सिचुएशन था तो ऐसे में दो पॉइंट्स ऐसे होंगे जहां पे line joining the velocity, line joining the satellite, bullet घूमने लगी तो एक तरह से सैटेलाइट ही हो गई, सैटेलाइट एंड द सेंटर के परपेंडिकुलर वेलोसिटी हो जाएगी। और एक यहां पर भी ऐसा ही सिचुएशन होगा, मान लो ऐसे घूमे तो इन दोनों पॉइंट्स को, एक पॉइंट को पेरिजी कहते हैं, एक पॉइंट को एपोजी कहते हैं। जो नजदीक वाला पॉइंट होता है इसको पेरिजी कहा जाता है और इसको एपोजी कहा जाता है, ठीक है। ये मैं थोड़ा सा बेसिक बता रहा हूं, एडवांस वाले में मैं और इस पे और सवाल करा दूंगा। अब देखो ढंग से, बट दोनों ही पॉइंट पे वेलोसिटी जो होगा वो आर वेक्टर के परपेंडिकुलर हो जाएगा। अब जब ये घूमेगा तो एक केपलर्स तो ये भी बोलता है कि एंगुलर मोमेंटम is conserved, है ना, सैटेलाइट का किसके about angular momentum, that is also important, किसके अबाउट, या प्लैनेट के, सॉरी हाँ प्लैनेट के सेंटर के अबाउट एंगुलर मोमेंटम हमेशा कंजर्व्ड रहेगा। तो चलिए इसी चीज को इस्तेमाल करते हैं और इसको लिख डालते हैं। तो सबसे पहले अगर मान लेते हैं कि मोमेंटम कंजर्वेशन मान लेते हैं कि ये पॉइंट वो था जहां पे सैटेलाइट की वेलोसिटी जो है वो सेंटर और सैटेलाइट के लाइन ज्वाइनिंग के परपेंडिकुलर हो गया। तो यहां पे शुरू में एंगुलर मोमेंटम क्या लिखोगे, M V naught into A, perpendicular तो यही रहा ना, ये तो उसके अलोंग ही कंपोनेंट है, तो we perpendicular into ए लिख लिया। That should be equal to what, that should be equal to what, मान लेते हैं यहां पे ये डिस्टेंस जो है वो ए डैश है, सो एम, और यहाँ पे वेलोसिटी जो है वो we dash है, V dash into A dash. Alright, तो यहां से क्या आ गया बेटा बन के, एम ने एम को मार दिया, so V naught into A is equal to V dash into A dash, एक इक्वेशन ये मिल गया। दूसरा एनर्जी कंजर्वेशन, या सिंपल बुलेट का और अर्थ का एनर्जी तो कंजर्व कर लेते हैं। तो बुलेट की काइनेटिक एनर्जी शुरू में क्या थी बताओ, half M V naught by two square plus V naught square, speed तो वही हो जाएगी, तो V naught by two square plus V naught square under root square कर लिया हमने, तो एक तो ये हो गया minus g mass of earth into mass of bullet upon A शुरू में, that should be equal to finally यहाँ पे आ गया ये, तो यहाँ पे इसकी रफ्तार क्या है, half M V dash squared minus G M M by A dash, ये हो गया। एम ने एम को थ्रू आउट मार दिया, और अब यहाँ से क्या लिख लोगे, तो चलो देखो यहाँ के बाद से क्या हो जाएगा ये, आ, ये क्या हो जाएगा हाफ, और ये कितना V naught square by four plus V naught square, तो ये कितना हो जाएगा फाइव बाई फोर ना, V naught square और इधर से देखो G M E upon A minus G M E upon A is equal to V dash squared by two minus G M E upon A dash. अब देखो थोड़ा सा इसमें कुछ कर लेते हैं। पहली बात की we dash square को तो यहाँ से we not के फॉर्म में पुट कर देंगे, और जी एम ई बाई ए तो कुछ ना कुछ देखो ये जी एम ई बाई ए जो है ना, ये ए डिस्टेंस पे ऑर्बिटल स्पीड का स्क्वायर है, under root G M E by A orbital speed होता है ना, अभी सिखाया पिछले वाले सवाल में, तो ये तुम्हारा we not squared है। तो अब देखो ये आ जाएगा हाफ इंटू फाइव बाई, इसको जरा फाइव बाई एट लिख दे रहा हूँ, five by eight V naught squared minus ये हो गया V naught squared is equal to V dash squared by two, और we dash square को पुट ही कर लेते हैं यहाँ से, क्या आ जाएगा V naught, V naught A by A dash का होल स्क्वायर्ड माइनस, अच्छा यहाँ पे भी एक काम करो, इस जगह पे एक छोटा छोटा सा चीज कर रहा हूँ, इसको ऊपर ए और नीचे ए से मल्टीप्लाई कर लो, तो ये वाली चीज जो है ना, ये हमारी अगेन we not square मिल जाएगा, दिख रहा है मुझे, है ना। तो इसको भी हम लोग V naught squared into A by A dash लिख लेते हैं। अब देखो कुछ ना कुछ तो इससे होता हुआ नजर आ रहा है मुझे। Five by eight minus V naught squared, पहले इसको माइनस कर लेते हैं, तो ये कितना आ जाएगा minus three by eight V naught squared is equal to V naught squared A upon A dash whole squared minus V naught squared A by A dash, है ना। We not square से we not square cut गया, तो फाइनली क्या बन जाएगा ये देखो बेटा, ए बाई ए डैश को टाइम बिंग के लिए एक्स मान ले रहा हूं, तो एक्स स्क्वायर्ड माइनस एक्स और ये इधर चला जाएगा, so that is equal to minus three by eight, तो ये कितना हो जाएगा eight x squared minus eight x plus three is equal to zero, है ना। तो अब कुछ देखो आता हुआ नजर आ रहा है, हम्म, हमने सब सही किया ना, चेक कर लेते हैं एक बार। जी एम ई ए, ओके, यहाँ पे हमने सब्स्टिट्यूट कर ही दिया, ये फाइव बाई फोर, हाँ सही लग रहा है। तो आ, छः दो आठ तीन वहाँ पे आ रहा है, कुछ शायद कुछ गड़बड़ हुई है, एक second let me check. Five V naught square eight LCM लेंगे, five minus eight minus three by eight हो गया ये, और V naught square A by A dash का होल स्क्वायर्ड हो गया, और माइनस ये एक शायद टू छूट गया है ना, ये टू छूट गया है, देखो यहाँ पे टू छूट गया ये, तो ये भी टू हो जाएगा, तो अब ये जब टू कर लोगे तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर्ड बाई टू, एक second, x squared by two, तो x squared minus two x by two is equal to minus three by eight, two four, four x squared minus eight x plus three is equal to zero. और यहाँ से क्या आ जाएगा ये, हाँ अब देखो आता हुआ नजर आ रहा है ना, four x squared minus six x minus two x plus three is equal to zero. X यहाँ से टू एक्स कॉमन ले लो तो यहाँ से क्या बच जाएगा, जैसे टू एक्स कॉमन लोगे यहाँ टू एक्स माइनस थ्री आ जाएगा, माइनस वन कॉमन ले लो तो ये भी हो जाएगा टू एक्स माइनस थ्री। अब देखो x is equal to, एक तो हम तुम्हारा थ्री बाई टू है और x is equal to one by two है। अच्छा x हमारा था क्या, a by a dash, so a by a dash is equal to three by two and on एक और, और one by two, so a dash की वैल्यू कितनी हो गई, टू बाई थ्री ए पहला, ए डैश की वैल्यू टू बाई थ्री ए हो गई और ए डैश की वैल्यू जो हो गई वो क्या हो गई, टू ए। अच्छा दो वैल्यूज क्यों आई बन के इसकी, हाँ क्योंकि हमने वेलोसिटी परपेंडिकुलर का, का कंडीशन लगाया था और परपेंडिकुलर वेलोसिटी दो जगह पे होती है, एक एपोजी पे और एक पेरिजी पे। तो ज्यादा डिस्टेंस जो आया वो पेरिजी का डिस्टेंस आ गया और जो कम डिस्टेंस जो आया, सॉरी जो ज्यादा डिस्टेंस आया वो एपोजी का डिस्टेंस आ गया और पेरिजी का डिस्टेंस जो आया वो टू बाई थ्री ए हो गया। ठीक है, तो दिया maximum distance four A by three, तो ये तो गलत हो गया है ना। Maximum speed of the bullet relative to the earth, अब सोचो maximum speed of the bullet relative to the earth, अब मैक्सिमम स्पीड कहां पे होगी, ढंग से सोचा जाए तो सोचो कहां पे होगी मैक्सिमम स्पीड, जहां पे डिस्टेंस मिनिमम है, है ना। तो डिस्टेंस जहां पे, भाई मोमेंटम तो कंजर्व्ड है ना, तो जहां पे डिस्टेंस मिनिमम होगा वहां पे स्पीड क्या होगा, maximum. And the point of minimum distance is what you call, you call that perigee. तो पेरिजी पे स्पीड मैक्सिमम होती है और एपोजी पे स्पीड जो होती है वो मिनिमम होती है। इसलिए मिशन मंगल अगर देखा होगा तो उसमें पेरिजी पे फायरिंग करते हैं। खैर एनी how, तो हम पहले स्पीड निकाल लेते हैं, मैक्सिमम स्पीड कितनी होगी और मिनिमम स्पीड कितनी होगी, ये समझ में आ गया, इसको मिटा दे रहा हूं। अब देखो मोमेंटम कंजर्वेशन लगाओ यहां से, एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन, तो m into V naught into A शुरू का मोमेंटम, और अगर पेरिजी पे बात किया जाए तो ये value two A by three और वेलोसिटी और ये परपेंडिकुलर हो गए, तो m into V dash into two A by three, क्या ये v dash he v maximum है? बिल्कुल, m ने m को मार दिया बेटा, तो v dash is equal to a ने a को भी कैंसिल आउट कर दिया, so v dash is equal to which is the maximum speed three by two v naught.
This is the maximum speed, ठीक है। And what about the minimum speed? What about the minimum speed? तो मिनिमम स्पीड के लिए क्या करोगे? M into V naught into A, angular momentum शुरू का पेरिजी के बराबर भी होगा, पेरिजी की डिस्टेंस टू ए है तो निकाल लेते हैं m into V minimum into two A, A A M M खत्म, V minimum is equal to V naught by two. तो देखो ऑप्शन नंबर बी में दे रहा है वी नॉट बाई टू, ठीक है। तो ए बी सी में ऑप्शन नंबर बी सही हो गया। और जब कोई भी सैटेलाइट एलिप्टिकल ऑर्बिट में घूमता है तो टाइम पीरियड कितना होता है? Two pi time period under root of g mass of planet into semi major axis A की पावर थ्री बाई टू, ठीक है। सेमी मेजर एक्सिस है ये, सेमी मेजर एक्सिस लिखते रहो, सेमी मेजर एक्सिस, ठीक है। ओके, अब हमें सेमी मेजर एक्सिस के बारे में सोचना है कि क्या होगा वो, ठीक है। तो आइए उसके बारे में बात करते हैं, कैसे निकालोगे सेमी मेजर एक्सिस इसका। हम्म, जो पेरिजी की जो डिस्टेंस होती है ये होती है ए वन माइनस ई, है ना, और जो एपोजी की जो डिस्टेंस होती है वो होती है ए वन प्लस ई। तो अब देखो यहाँ से where A is the semi major axis, semi major axis इसको हम, uh, एक्स बोल दे रहे हैं अभी के लिए, वरना आप कंफ्यूज कर जाओगे। ओके, तो चलिए अब बात करते हैं, अब बात करते हैं थोड़ा सा x one minus E is equal to what you get, कितना था, टू ए बाई थ्री, और x one plus E is equal to two A. Clear है? अब यहाँ से आप, आपको x के लिए सॉल्व करना है तो आप कैसे सॉल्व करोगे? मैं तो कहता हूं कि आ, कैसे किया जाए, आ, चलो ठीक है डिवाइड ही कर लेते हैं। One minus E upon one plus E is equal to two A by three into two A, two A ने टू ए को मार दिया, three minus three E is equal to one plus E, और ये कितना आ जाएगा four E is equal to two, तो ई की वैल्यू हो गई हाफ। अब बस इस पे पुट कर दो कहीं पे भी, वहां से एक्स की वैल्यू आ जाएगी। तो x into one minus one by two is equal to two A by three, so x is equal to x by two हो गया ना ये बेटा, x by two is equal to two A by three, तो एक्स की वैल्यू आ गई फोर ए बाई थ्री।
तो x की वैल्यू आ गई फोर ए बाई थ्री। अब बस कुछ नहीं करा था, अब इसमें बस पुट कर दो, ये हो जाएगा कितना, two pi under root of G M P mass of earth into four A by three की पावर थ्री बाई टू। ये हुआ, ये हुआ टाइम पीरियड। तो एक, एक सवाल के माध्यम से मैंने आपको पूरा वो समझाने की कोशिश की है, एपोजी पेरिजी, मतलब पूरा एलिप्टिकल पाथ मैंने आपको समझाया है। मैंने आपको समझाया कि एलिप्टिकल पाथ में दो पॉइंट्स होते हैं, पेरिजी एपोजी। पेरिजी की डिस्टेंस कितनी होती है, A into one minus E, apogee की distance A one plus E, perigee nearest point होता है, एपोजी हाईएस्ट, uh, मैक्सिमम डिस्टेंस का पॉइंट होता है। This is A one minus E, this is A one plus E. Apogee पे वेलोसिटी मैक्सिमम होती है और पेरिजी, सॉरी, पेरिजी पे मैक्स वेलोसिटी मैक्सिमम होती है और एपोजी पे वेलोसिटी मिनिमम होती है। और सारी वेलोसिटी निकाला, टाइम पीरियड का फॉर्मूला अगेन देखो, time period is directly proportional to A की power three by two. So this is all about elliptical path. चलो क्वेश्चन नंबर थ्री करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री कह रहा है अब box whose weight is 196 newton on the spring balance at the north pole, its weight recorded on the same balance if it is shifted to the equator of is close to. देखो ये सवाल जब आया था तो कई बच्चों ने इसको गलत किया था। गलत मतलब आपको ऐसा नहीं कि इस सवाल में कोई नई चीज आपसे पूछ ली थी, कैलकुलेशन बहुत गंदी सी थी, इसलिए एक चीज बता रहा हूं। उन्होंने कहा कि नॉर्थ पोल पे वेट जो है वो 196 न्यूटन है, मतलब एक्चुअल वेट ढंग से सोचो तो जी की जो एक्चुअल वैल्यू होती है अर्थ की रोटेशन के कारण जी की वैल्यू हर जगह पे डिफरेंट डिफरेंट होती है। जैसे मान लो अर्थ रोटेट कर रहा था, मान लो ये थीटा पे रोटेट कर रहा है, लेट सपोज थोड़ी देर के लिए ये एंगल थीटा है, तो जब रोटेट करेगा तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स इधर की तरफ लगेगा, तो उसे जी इफेक्टिव की वैल्यू कम हो जाएगी। जी तो इधर की तरफ लग रहा था, एक तो एम जी इधर की तरफ लगा और एम ओमेगा स्क्वायर are क्या हो जाएगा, आर साइन थीटा। और जब आप इसकी नेट वैल्यू लेते हो और अप्रोक्सीमेशन लगाते हो, मैं वो नहीं करा रहा, तो बेसिकली जी का जो फॉर्मूला होता है, जी इफेक्टिव का फॉर्मूला, वो यहां लिख दे रहा हूं, ये होता है G minus omega squared one minus omega squared R sine squared theta over G, है ना। तो this is the formula for G effective. तो अब यहां पे अगर इक्वेटर पे वेट देखोगे तो साइन थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन। तो एट इक्वेटर जो जी की वैल्यू होती है, जी इफेक्टिव की वैल्यू जो आती है वो क्या हो जाएगी, इसकी वैल्यू वन, ये अंदर ले लो तो ये आ जाएगा G minus omega squared R. तो जो यहां पे वेट होगा बेटा वो कितनी क्या होगा, एम इंटू जी इफेक्टिव। तो वही आपसे पूछा था कि कितना वेट होगा, तो आपसे एम इंटू जी इफेक्टिव पूछा गया था। तो एम इंटू जी इफेक्टिव सोचो यहां पे तो वेट कितना है 196 बाई जी, तो <clears throat> M into G minus M into omega squared R, है ना। और अगर 196 मान लोगे तो 9.8 अगर मान लिया जाए तो वेट कितना हो जाएगा 20। तो ये तो हो गया आपका 196 माइनस, अब समझना बेसिकली ओमेगा की वैल्यू बदलाओ, ओमेगा की वैल्यू कितनी है टू पाई बाई टी, है ना। तो बेसिकली टू पाई Four pi square upon eighty six thousand four hundred का square into six point four into ten to the power three का स्क्वायर, ठीक इतना। भाई साहब एग्जामिनेशन में ना करने में इसको तोते उड़ जाएँगे, तोते आपके, नहीं कर पाओगे, इतना गंदा कैलकुलेशन। इसलिए इसकी वैल्यू डायरेक्ट याद रखो। जो इसकी वैल्यू होती है वो डायरेक्ट इसकी वैल्यू जो बन के आती है वो बन के आती है आपकी इस पूरे टर्म की ओमेगा स्क्वायर are की जो वैल्यू होती है, ये लिख रहा हूं, ये होता है 0.034, ये वैल्यू होती है। तो आप डायरेक्ट याद रखो फॉर्मूला जी इफेक्टिव का, G effective is G minus, direct अंदर ले रहा हूं इसको, G minus zero point zero three four sine square theta, direct. अब इस पे रख दो, इसकी वैल्यू रख लो, निकाल लो twenty into zero point zero three four. अब ये वैल्यू क्या आ जाएगी, लगभग लगभग 196 माइनस चार दुना आठ, दो तीन दुना छह, तो 0.68 है ना, एक जीरो उधर भी चला गया तो 0.68, आ, सही किया ना मैंने, आ, six eight zero point six eight और एक जीरो हो जाएगा और वहां, हाँ ठीक है। तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, 195.32 न्यूटन्स, डायरेक्ट आंसर। ये करने जाओगे कभी नहीं होता। क्या मेरी बात क्लियर है? चलो आप क्वेश्चन नंबर 4 करते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 क्या कह रहा है, the coordinates of the centre of mass. ये जानबूझकर मैं डाला है, पिछली बार के जैसा ही सवाल है ये एक क्वेश्चन। देखो ये भी पूछा था जेई ने, पिछली बार मैंने जानबूझ डाला था, मुझे लगा था काफी इजी है ये। क्या कर रहा है, the coordinates of the centre of mass of a uniform flag shaped lamina. देखो बेटा क्या कर रहा है, ये जीरो ने एक लैमिना दे दिया इस तरह का, लेकिन जैसे सवाल आते हैं मैं बार बार बोल रहा हूं, एनसीईआरटी में भी है, डायरेक्ट पूछा था, पिछली बार भी पूछा था। जीरो कॉमा जीरो दिया हुआ है, वन कॉमा जीरो दिया हुआ है, वन कॉमा टू दिया हुआ है, जीरो कॉमा थ्री दिया हुआ है, टू कॉमा थ्री दिया हुआ है और टू कॉमा टू दिया हुआ है। तो आपसे सेंटर ऑफ मास के कोऑर्डिनेट्स पूछे गए हैं। बोलो क्लियर है? पहली बार ढंग से देखोगे तो ये 1 है और ये 2 है, वाई वाली वैल्यू, तो ये 1 हो गई है ना। अब देखो इसका सेंटर ऑफ मास कहां पे लिख लोगे, इस वाले का। जाहिर सी बात है कि ये वाली वैल्यू 2 है आपकी, यहां से लेके यहां तक, ठीक है, ओके। तो थोड़ा सा इसको अच्छा कर लेते हैं, थोड़ा सा इसको आपको थोड़ी ज्यादा फील आएगी इस डायग्राम को देखो, ऐसे कुछ है, ठीक है। तो ये वन कॉमा जीरो है और ये वन कॉमा टू है। चलो देखो आओ कर देता हूं इसको, इसमें क्या दिक्कत है, कुछ भी नहीं बेटा। बहुत ढंग से देखोगे तो ये टू है और ये वन है। इसका सेंटर ऑफ मास तो कहीं ना कहीं यहाँ पे आ रहा होगा, इसके सेंटर पे। इसके पहले कोऑर्डिनेट्स लिख लेते हैं। तो बोलिए इसके सेंटर ऑफ मास के कोऑर्डिनेट्स क्या है? हाफ कॉमा वन, ये वन का आधा और ये वन का आधा। और इसके सेंटर ऑफ मास देखोगे, इसका सेंटर ऑफ मास देखोगे तो यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी है दो और ये दूरी है तुम्हारी एक, तो ये आधा ये हो जाएगा, ये तो यहाँ तक दो था तो दो से आधा चलो तो टू एंड हाफ, और एक्स कोऑर्डिनेट जो होगा वो कहाँ पे होगा, वन पे। तो इसका जो सेंटर ऑफ मास का कोऑर्डिनेट आएगा ये कितना हो जाएगा, one comma five by two, two and half. बोलो क्लियर है? बस अब कुछ नहीं करना था। अब देखो ये वन है ये टू है, तो इसका एरिया कितना हो जाएगा, लैमिना कह रहा है ना, तो इसका एरिया कितना हो जाएगा, ये टू, टू मीटर स्क्वायर, और इसका एरिया कितना हो जाएगा, ये टू था और ये वन था तो टू मीटर स्क्वायर। इसका मतलब दोनों का मास बराबर है क्योंकि दोनों का एरिया बराबर है। अगर मास बराबर नहीं रहता तो हमें फिर एरिया के रिस्पेक्ट में या एरिया के रेशियो में मास को लिखना भी पड़ता है। खैर यहाँ पे मास बराबर है तो इसका मास भी एम है और इसका मास भी एम है। This may not happen every time. तो बस अब लिख लो एक्स कोऑर्डिनेट, इसका एक्स कोऑर्डिनेट क्या आएगा, देखो एम इंटू इसके सेंटर ऑफ मास का x coordinate half plus m into one upon two m, m throughout cut गया, ये आ गया आपका three by four metre x coordinate, मतलब जीरो पॉइंट सेवन फाइव। और वाई कोऑर्डिनेट देखो बेटा कितना होगा, एम इंटू कितना, one plus m into five by two upon two m, m ने एम को मार दिया, five by two plus one, seven by two, seven by four, this is one point seven five metre. तो क्या हो गया, पॉइंट सेवन फाइव और one point seven five, option number B. चलो देखो क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कह रहा है, a particle of mass m is fixed to the one end of a light spring having spring constant, uh, force constant K and unstretched length L. The other end is fixed and the system is having an angular speed omega about the fixed end of the spring such that it rotates in a circle in gravity free space. Then the stretch in the spring is. देखो बेटा क्या कह रहा है, एक स्प्रिंग लगा दिया गया, ग्रेविटी फ्री स्पेस है तो कोई एमजी नहीं लग रहा इस पे, तो कह रहा है कि ये घूम रहा है, ठीक है, इसके अबाउट ऐसे ये घुमा रहा है इसको, ठीक है, इसके अबाउट ऐसे घुमा रहे हैं, घूम रहा है। और शुरू में अनस्ट्रेच्ड लेंथ एल दी हुई थी, तो आपसे पूछा गया कि stretch in the, stretch in the spring, सोचो जब ये घूमेगा तो होगा क्या, क्या सेंट्रीफ्यूगल फोर्स आएगा, एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स आएगा, और जब घूमेगा तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स आएगा तो इसको बाहर की तरफ खींचेगा, है ना। तो लेट्स सपोज कि स्प्रिंग में जो एक्सटेंशन आया वो एक्स का आ गया, तो इक्विलिब्रियम पे क्या लिखोगे, अब कितना फोर्स लगा इधर की तरफ, m omega squared कितने रेडियस के सर्कल में घूमेगा ये? ये ऐसे घूमेगा ना, इतने रेडियस के सर्कल में, बड़ा सा। M omega square L plus X and that should be equal to what? ये मास एम है यार, मेरी ड्राइंग थोड़ी बड़ी गंदी सी है इसलिए please <laughs> bear with me. And that is equal to what? ये तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स हो गया, और इधर की तरफ क्या लगेगा? के इंटू स्प्रिंग का एक्सटेंशन। स्प्रिंग का एक्सटेंशन तो एक्स ही है, वो तो एल इसका नेचुरल था। ओके, तो बस यहाँ से आ गया। क्या पूछा है आपसे उन्होंने? एक्स की वैल्यू पूछी है आपसे, ठीक है, कि what is the stretch in the spring. तो ये आ गया M omega square L plus M omega square X is equal to K X. M omega square L X इधर चला गया तो डिवाइड बाय क्या आ जाएगा? K minus M omega squared. ये इजी क्वेश्चन था। So M omega square L K minus M omega square, option number B. बोलो क्लियर है? चलो क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है? Body A of mass 0.1 has an initial velocity 3 I metre per second. It collides uh, elastically with another body B of the same mass which has initial velocity 5j. After collision, uh, A moves with velocity v. The energy of B after collision is written as x by 10. देखो बेटा क्या कर रहे हैं कि एक बॉडी है वो टेन थ्री आई कैप से, मतलब x डायरेक्शन में थ्री मीटर पर सेकंड से मूव कर रहा है, और ये टकराता है एक बॉडी से जो कि जे डायरेक्शन में मूव कर रहा था और इसकी रफ्तार थी फाइव जे। अब टकराने के बाद जब दोनों इलास्टिकली टकरा रहे हैं, जाहिर सी बात है कि इलास्टिकली अगर टकरा रहे हैं तो बहुत ढंग से सोचोगे तो इलास्टिक कोलिजन में एनर्जी जो होती है वो क्या होती है? कंजर्व्ड होती है पूरी की पूरी एनर्जी। तो बस देख लो क्या आएगा तुम्हारा बन के। इन्होंने रफ्तार दे ही दी है तुम्हारी, तो आपसे काइनेटिक एनर्जी पूछा, तो ये एक इंपॉर्टेंट टेक अवे है कि इलास्टिक कोलिजन था तो एनर्जी कंजर्व था। Main need in all the collision what is conserved, kinetic energy और something else? Yes, something else, that is momentum. Momentum is conserved for all the collisions, but kinetic energy may or may not be conserved. Had it been non uh, inelastic collision or E would have been less than 1, then the energy would not be, have been conserved. But यहाँ पे हो जाएगा, तो क्या लिख लोगे, दोनों मास बराबर है with another body B of same mass. तो देखो half m into three squared plus half into m into five squared initial kinetic energy, final के ही क्या हो जाएगा, इधर लिख दे रहा हूँ फाइनल के ही, फाइनल के ही क्या हो जाएगा, देखो इसकी रफ्तार दी है फोर आई प्लस जे, इसकी रफ्तार आफ्टर कोलिजन दे दी है फोर आई प्लस जे, तो इसकी वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, four into one square plus one square root under modulus निकाल लिया तो फोर रूट टू है ना, तो काइनेटिक एनर्जी कितनी हो गई इसकी, half into five sorry M into four root two, sixteen root two, thirty two plus half M into V dash square. आपको we dash निकालना है। हाफ थ्रू आउट कट गया, एम थ्रू आउट कट गया, so V dash square by two, sorry V dash square two two भी कट जाएगा ना सारा, हाँ ठीक है, टू यहाँ आपका ही कट गया। So V dash squared is equal to three three जा नाइन प्लस फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, तो thirty four minus thirty two under root V S dash, तो V dash is equal to under root two. तो आपसे शायद मेरे हिसाब से काइनेटिक एनर्जी पूछा था, अच्छा या तो काइनेटिक एनर्जी अगर पूछा था तब तो हम डायरेक्ट ही कर सकते थे, सॉरी मैंने स्पीड निकाल दिया। काइनेटिक एनर्जी तो ठीक है, अब यहाँ पे कर ही लिया तो हाफ इंटू जीरो पॉइंट वन कर लो इंटू रूट टू का स्क्वायर कर लो, तो जीरो पॉइंट वन तो वन बाई टेन हो गया, तो ये खत्म ये खत्म, तो वन बाई टेन, तो एन की वैल्यू क्या आ जाएगी, value of x is one, ठीक है। और चलो क्वेश्चन नंबर सेवन करते हैं। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर आ गया आपका वन। आओ चलो क्वेश्चन नंबर सेवन करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कह रहा है, एक सेकेंड, हाँ तो क्वेश्चन नंबर सेवन कह रहा है, एक सेकेंड कहाँ गया ये, हाँ तो कह रहा है इसमें कि a particle of mass m is dropped from height h above the ground, at the same time another particle of same mass is thrown vertically upward from the ground at a speed of under root 2 gh. Then if they collide head on completely inelastically, the time taken for the combined mass to reach the ground, तो ग्राउंड पहुंचने में कितना टाइम लगेगा ये पूछ रहा है, है ना। तो चलो देखते हैं। सबसे पहली बात ये है कि मान लेते हैं कि कोई एक ऑब्जेक्ट है, यहां से एच हाइट से रिलीज किया गया और उसी टाइम पे एक ऑब्जेक्ट को नीचे से ऊपर फेंका गया, तो जाहिर सी बात है बेटा कि ये ऑब्जेक्ट नीचे आया होगा, ये ऑब्जेक्ट ऊपर गया होगा, इसकी रफ्तार है under root two G H. Under root two G H लेने का मतलब क्या हुआ कि ये ऑब्जेक्ट का मैक्सिमम हाइट जो है वो एच है, है ना, स्मॉल एच। तो मतलब यहीं पर पहुंचेगा अगर ये नहीं होता तो, तो बीच में टकराएंगे। तो पहली बात जहां टकराएंगे उसके बारे में बात कर लेते हैं। जाहिर सी बात है इसके रिस्पेक्ट में इसको ऑब्जर्व करो, फायदा क्या होगा, एक्सेलरेशन जीरो हो जाएगा ना, रिलेटिव एक्सेलरेशन। तो इस कारण से क्या होगा ये कि, अ, इसके रिस्पेक्ट में इसका मोशन यूनिफॉर्म होगा, तो डायरेक्ट टाइम तो आप तुरंत निकाल लोगे। डिस्टेंस कितना है, इस, अगर इस पे बैठ जाओगे तो चुपचाप इससे आके टकरा लेगा, तो time of impact, time, uh, impact के लिए निकाल रहे हैं ना, कितने टाइम पे बाद इंपैक्ट होगा, तो वो टी इंपैक्ट कितना हो जाएगा बताइए, under root two G H, distance H है तो H by under root of two G H, तो कितना आ जाएगा H square by two G H under root, तो टी की वैल्यू आ गई, टी आई लिख दे रहा हूं, h by two g. कितने टाइम बाद टकरा गया? सिंपल टकरा रहा। अच्छा, जब टकराया तो कितने डिस्टेंस के बाद टकराया होगा, ढंग से सोचो। ये मास m है, ये मास m है, तो टाइम कितना चला? लेट सपोज कि ये जब टकराया तो ये हाइट जो था वो h1 था और ये हाइट जो था वो h2 था। Obviously h1 plus h2 is equal to h, तो h1 की वैल्यू अगर लिखी जाएगी तो ut minus half g t square under root of two g h into h by two g under root minus half g t square. T square कितना हो जाएगा? H by two जी। ठीक है, तो देखो टू जी ने टू जी को मार दिया, एच स्क्वायर, ये एच आ गया अंडर रूट एच का स्क्वायर। देखो यहां से जी ने जी को मार दिया, एच ने एच को मार दिया, तो h minus h by four मतलब three h by four, h one is equal to मतलब थ्री एच बाई फोर और यहां से एच बाई फोर बेटा टकराया होगा। इस जगह पे वेलोसिटी सोच लेते हैं, तो वेलोसिटी इसकी कितनी होगी? V is equal to u कितना, under root of two g h minus g t, g into h by under root of two g, g अंदर ले लो तो जी स्क्वायर, एक जी से एक जी कट गया, under root g h by two, तो v की वैल्यू आ गई under root of two g h minus under root of g h by two, ये we one मान लेते हैं। और we to क्या होगा, यहां से जब ये आके टकराया होगा तो v बराबर u plus u plus a t, मतलब नीचे की तरफ रफ्तार है तो नीचे वाले डायरेक्शन में अगर देखा जाए तो माइनस के फॉर्म में कर लेते हैं, तो minus g into under root of, सिर्फ यही वाला चीज हो जाएगा एच बाई टू जी। तो देखा जाए तो कितना आ जाएगा, minus g h by two, मतलब ये उस इंपैक्ट के टाइम पे g h by two root under से नीचे की तरफ आ रहा था और ये वाला object under root two g h minus root under g h by two से ऊपर की तरफ जा रहा था। अब जब टकराएंगे दोनों का मास बराबर है, कंप्लीटली इन इलास्टिकली टकरा रहा है, ये समझ में आया? कंप्लीटली यहीं पे कर दे रहा हूं, कंप्लीटली इन इलास्टिकली टकरा रहा, तो आप क्या लिखोगे, m one v one plus m two v two is equal to, m लिख दे रहा हूं, combined mass two m into v. तो देख बेटा एम से एम थ्रू आउट कट गया, सो ये क्या आ जाएगा, v equal to v one plus v two by two. Now v one plus v two by two, that is simple. Now v one कितना था देखो, under root two g h minus under root इतना, तो देखो यहीं पे लिख दे रहा हूं one by two of under root of two g h, देखो minus g h by two यहां पे और एक यहां पर भी minus g h by two, तो कितना हो जाएगा minus twice of under root of g h by two, तो ये अंदर चला गया, तो ये हो गया फोर और ये टू तो कट गया, तो under root two g h, तो ये तो जीरो आ गया।
मतलब जहाँ पे टकराया होगा, टकराने के बाद दोनों मासेस जो है वो रुक गए होंगे, है ना। तो अब वहाँ के बाद तो सेंटर ऑफ मास जो है वो सीधा नीचे आ रहा होगा, मतलब दोनों का कंबाइंड मास जो है वो सीधा नीचे आ रहा होगा। सीधा नीचे आने का मतलब क्या हो गया कि कितनी हाइट से, थ्री एच बाई फोर से, तो टाइम कितना लगा होगा। किसी ऑब्जेक्ट को three H by four height से रिलीज करोगे तो टाइम कितना लगेगा, अंडर रूट ऑफ क्या होता है time, under root by H of H by two G, तो ये कितना लिख लोगे, sorry two H by G, three into two H by, ऐसे कर लो टू एच बाई जी ना, two into three H by four G, तो ये कट गया, तो under root three by two बाहर आ गया और into under root H by G. तो उन्होंने आपसे यही पूछा था कि इसके फैक्टर में, तो आंसर कितना हो जाएगा, under root of three by two. तो इसका ऑप्शन नंबर कौन सा हो गया आपका, ऑप्शन नंबर डी। आओ क्वेश्चन नंबर एट करते हैं। सो क्वेश्चन नंबर एट क्या कह रहा है, कहाँ गया मेरा phone, sorry sorry. So question number eight कह रहा है कि An asteroid is moving directly towards the center of the earth when at a distance of 10 r, radius of the earth r दिया है, from the earth center it has a speed 12. Neglect the effect of speed 12 kilometer per second, Earth's atmosphere, what will the speed when it has hits. देखो एस्केप वेलोसिटी 11.2 दिया हुआ है, ये तो बहुत इजी क्वेश्चन था, कैलकुलेशन एक्सटेंसिव हो जाए वो अलग बात है। कह रहा है कि यहाँ से एक एस्टेरॉयड आ रहा है directly towards the centre of the earth, कोई <clears throat> ये नहीं है, इंपैक्ट पैरामीटर नहीं है। ये डिस्टेंस कह रहा है टेन आर है, टेन आर पे इसकी रफ्तार है ट्वेल्व किलोमीटर पर सेकेंड। अर्थ पर रफ्तार आएगा, हिट करेगा, अर्थ का रेडियस are मान लो, उस रफ्तार को निकालना है। तो डायरेक्ट एनर्जी कंजर्वेशन, सिंपल सी बात है, एनर्जी तो कंजर्व्ड है हमेशा सिस्टम की। तो क्या लिख लोगे, half mass of asteroid into बारह को बारह हजार लिख दे रहा हूं, इसका whole square, half M V square minus G mass of earth mass of asteroid upon eleven R, है ना बेटा। That should be equal to what, half mass of asteroid into v striking square plus half, sorry, minus G M E M upon R. तो बस देखो M A M A M A M A cut गया और ये तुम्हारा हो गया बारह हजार का स्क्वायर बटा दो। इसको इधर लेके आओ, G M E upon eleven R plus G M E upon R, that should be equal to half V S squared. अब देखो G M E upon R जो है ना वो एक्चुअली एस्केप वेलोसिटी का स्क्वायर है। देखो एस्केप वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, under root of two G M E over R, square कर लो, V escape square upon two कर लोगे, one half V escape square is equal to G M E upon R. तो रख लो इसको यहाँ पे, बारह सौ का स्क्वायर बटा दो G M E upon R है ना। So G M E upon R को कॉमन निकाल लेते हैं, तो V escape square upon two common निकल गया, प्लस कर लेते हैं तो यहाँ पे one minus one by eleven, this is my twelve upon eleven हो जाएगा, that is a different part of the story, और सॉरी टेन अपॉन इलेवन हो जाएगा, देखते हैं अभी, that is equal to V surface square upon two. तो मेरे हिसाब से तो ये टू पूरा कट गया, तो ये आ गया आपका कितना, बारह हजार का whole square plus V escape square कितना, ग्यारह हजार दो सौ हो जाएगा, इसका whole square into ten by eleven square. अब चूंकि नियरेस्ट इंटीजर कहा है और किलोमीटर पर सेकंड में कहा है, है ना, तो हम इसको किलोमीटर पर सेकंड में निकालने के लिए we surface square को अंडर रूट कर लेते हैं और ये मीटर पर सेकंड में है तो वन थाउजेंड से डिवाइड कर लो, तो वन थाउजेंड यहाँ से कॉमन खींच लो, तो we striking जो लिखोगे वो क्या लिखोगे आप, ढंग से सोचो, we striking क्या लिखोगे, we striking one thousand को बाहर निकाल ले रहा हूं, तो वन थाउजेंड बाहर निकल गया, अंडर रूट ऑफ ये twelve square plus eleven point two into ten by eleven है ना, इसका स्क्वायर कर लेते हैं इंटू टेन बाई इलेवन। अब देखिए बहुत ढंग से सोचिएगा तो ये एक सौ चौवालीस है, वन फोर्टी फोर, ये तो अब किलोमीटर पर सेकंड में अगर लिखा जाएगा तो थाउजेंड का तो कोई काम नहीं है। ये एक सौ चौवालीस है, वन फोर्टी फोर, eleven point two का स्क्वायर करेंगे तो इलेवन का स्क्वायर क्या होता है, one twenty one point two है, लगभग लगभग वन ट्वेंटी फाइव के रेंज में आएगा, है ना, क्योंकि थर्टीन का स्क्वायर, ट्वेल्व का स्क्वायर क्या, क्या होता है, वन फोर्टी फोर, तो अंतर कितने का है, लगभग लगभग तेईस का, है ना, तो पॉइंट टू में अंतर लगभग लगभग कितने का आ जाएगा आपका, फोर का अंतर के लगभग होना चाहिए, आ, हाँ इसी तरह से। तो अगर देखा जाए तो लगभग लगभग वन ट्वेंटी फाइव के रेंज में आएगा आपका। तो ये वन ट्वेंटी फाइव, ये आपको भी आना चाहिए अप्रॉक्सीमेशन, है ना, कि आप मैनु लीनियर इंटरपोलेशन लगा सकते हैं। तो ये वन ट्वेंटी फाइव हो गया, one twenty five into ten by eleven, लगभग लगभग ये भी पॉइंट नाइन के रेंज में है आपका। तो ये आपका हो जाएगा कितना, आ, देखा जाए तो वन ट्वेंटी के रेंज में ये आना चाहिए। तो बस चूंकि मुझे रेंज ही निकालना है, क्योंकि अगर मान लेते हैं कि स्क्वायर की अगर रूट अंडर बात की जाए तो अगर ये दो सौ पच्चीस से कम है तब तो ये नियरेस्ट इंटीजर दो सौ पंद्रह हो जाता, और अगर ये दो सौ छप्पन से कम है, दो सौ पच्चीस दो सौ छप्पन के बीच में, तो ये सोलह हो जाएगा। तो जाहिर सी बात है एक सौ चौवालीस प्लस एक सौ बीस लगभग ये दो सौ चौवालीस बन के आ रहा है। कुछ भी होगा ये दो सौ छप्पन को तो सरपास नहीं कर सकता और दो सौ पच्चीस से नीचे नहीं जा सकता। तो ये आंसर कितना आ जाएगा आपका, सिक्सटीन मीटर पर सेकेंड। ऐसा नहीं था कि यह सवाल टफ था, ठीक है, लास्ट में अप्रोक्सीमेशन भी आपको समझ में आना चाहिए। मैं फिर से समझा देता हूँ। देखो ये 12 स्क्वायर है, 11.2 इंटू टेन बाई इलेवन, तो लगभग लगभग ये तो आपका देखो अगर ये, अ, न-, न-, 9.9 होता तो आप डायरेक्ट 0.9 लिख देते, तो ये तो लगभग 0.9 ही है। और 11.2 सोचो 11 का स्क्वायर कितना होता है 121, 12 का स्क्वायर कितना होता है 144, तो 11.2, 0.2 बढ़ना है। अगर पूरा 1 बढ़ते तो कितना स्क्वायर में बढ़ जाता, 121 से लेके 144, 23, तो अगर एक बढ़ते तो 2.3 बढ़ता लीनियरली, 0.1 अगर बढ़ते तो, तो 2.3 इंटू 2 4.6 बढ़ना चाहिए था एक, मतलब अगर देखा जाए तो, तो 121 प्लस 4.6, ये सब दिमाग में कैलकुलेशन चलना चाहिए, करके देखना 125.6 मेरा प्रिसाइजली आ रहा है। ठीक है, 125 मतलब प्रिसाइजली नहीं बोलूंगा, 125.6 लगभग लगभग आ रहा है। तो 125.6 इंटू 0.9 तो लगभग लगभग ये तुम्हारा 120 के रेंज में आ जाएगा, तो इसका आंसर 16 हो जाएगा। ठीक है, ये लास्ट वाला पार्ट थोड़ा समझना। आओ क्वेश्चन नंबर 9 करते हैं। तो 9 में कह रहा है body of mass m is moving in a circular orbit of radius r about a planet. Another body B of mass m by 2 collides with A with velocity v by 2, which is half the instantaneous velocity of A. The collision is completely inelastic. देखो, this is a good question. मैं कुछ बेसिक बताऊंगा इसके बारे में आपको पहले। जैसे मान लेते हैं कि ये एक ऑर्बिट था, सर्कुलर ऑर्बिट, और इसके सेंटर पे प्लैनेट था। ठीक है, अब इसकी रफ्तार थी v, circle में घूम रहा है तो ऑर्बिटल स्पीड जो होगी वो कितनी हो जाएगी? जाहिर सी बात है, मैंने आपको बताया ऑर्बिटल स्पीड की वैल्यू कितनी होती है, under root of G M upon, let suppose इसका रेडियस जो है वो ऑर्बिट का आर था। ठीक, अब मेरी बात समझना कि अगर आप यहां पर ढंग से देखो तो इसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी, हाफ एम वी स्क्वायर, और इसकी पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी, पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी, G M M upon R, है ना। अब यहां पे अगर आप देखोगे बहुत ढंग से पुट कर दोगे इसको तो कितना आ जाएगा, M into G M upon two R, है ना। तो बेसिकली ये काइनेटिक एनर्जी हो गया और ये पोटेंशियल एनर्जी हो गया, ये आपने पढ़ा हुआ है, बहुत नॉर्मल सी बात है। कुछ बातें इसलिए मैं बता रहा हूं कि <clears throat> काइनेटिक एनर्जी जो होती है वो क्या होती है, पोटेंशियल एनर्जी की वैल्यू की हाफ होती है, और जब टोटल वैल्यू कर लोगे तब भी ये माइनस चला जाएगा वहां जाकर। तो जाहिर सी बात है आपने पढ़ा होगा kinetic energy is equal to mod of potential energy का आधा और जो इसका टोटल एनर्जी होगा वो आपके काइनेटिक एनर्जी के बराबर होगा, है ना। बेसिकली जोड़ों को जोड़ लोगे तो क्या आ जाएगा, minus G M M M E M upon two R. तो ये आपने पढ़ा हुआ, ये कब होगा, जब पाथ होगा सर्कुलर। अगर सर्कुलर पाथ नहीं होगा तब समझिएगा, मैं आपको एक चीज बता रहा हूं कि मान लेते हैं कि यहां पे मैंने रफ्तार एग्जैक्टली इतनी दी है और टेंजेंशियल दी है, then it will start moving in a circular path. But let suppose कि मैंने यहां पे इसको वेलोसिटी जो दे दी वो दे दी, जैसे मैं चाहता हूं कि यहां पे मैं इतनी वेलोसिटी की स्केप ऑफ कर जाए, तो what should be the minimum velocity which should be given over here. तो क्या कर लेंगे आप, हाफ एम वी स्क्वायर, ये मैं वेलोसिटी दे रहा हूं और कंडीशन ये है कि स्केप ऑफ कर जाए, स्केप ऑफ कर जाए मतलब इन्फिनिटी पे चला जाए, तो यहाँ पे इसकी पोटेंशियल एनर्जी कितनी है, minus G mass of earth mass of satellite upon R लिख ले रहा हूं, है ना, that is equal to zero. So v is equal to under root of two G M E upon R. मेरी बात समझना बेटा, अगर आप इतनी वेलोसिटी दोगे तो ये सर्कल में जाएगा, अगर आप इतनी वेलोसिटी दे दोगे और टोटल एनर्जी की वैल्यू जीरो हो गई, टोटल एनर्जी तो जीरो ही है ना, then it will go into a circular pa-, uh, it, it will go up to the infinity, and since total energy is zero, the path will be parabolic. अगर 2 GME upon R दे दोगे तो पाथ पैराबोलिक हो जाएगा। अच्छा, सोचो अगर इससे ज्यादा दे दोगे तो एनर्जी ग्रेटर देन जीरो हो गया, then the path will be hyperbolic and it will escape, again escape off the earth, but infinity पे कुछ ना कुछ काइनेटिक एनर्जी होगी, बट स्केप ऑफ कर जाएगा। बट अगर इससे कम एनर्जी देते हो तो टोटल एनर्जी नेगेटिव होगा। उसका एक स्पेशल केस होगा जबकि ये रिलेशन फॉलो हो रहा होगा, काइनेटिक एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी के मॉडुलस का आधा है और वो टोटल एनर्जी के बराबर है, तब पाथ सर्कुलर होगा, एनर्जी टोटल अभी भी नेगेटिव है, बट बाकी सारे केसेस में पाथ जो होगा वो एलिप्टिकल होगा। मतलब अगर आपको यहां पे सर्कुलर पाथ देना है तो आपको under root G M by R की स्पीड टेंजेंशियल देनी पड़ेगी, और इसके अलावा अगर आप under root two G M by R दे देते हो तो पाथ पैराबोलिक होके स्केप ऑफ कर जाएगा, और अगर इससे ज्यादा वेलोसिटी देते हो तो पाथ हाइपरबोलिक हो जाएगा। लेकिन अगर इससे कम वेलोसिटी होती है, कोई भी वेलोसिटी हो अपार्ट फ्रॉम दिस वेलोसिटी, तो path will be elliptical, path will be elliptical. जब आप प्रोजेक्टाइल फायर भी करते हो तो भी पैथ जो होता है वो आर्क ऑफ एलिप्स ही होता है, ये मैंने बता रखा है पिछले अपने एक <coughs> ग्रेविटेशन के प्रॉब्लम में। चलिए, सो अब हम बस ये देख लेते हैं, ये तो खैर मैंने आपको बेसिक बताया। अब क्या था कि यहाँ पे वेलोसिटी जो है वो v से जा रहा था, ये टकराया है एक, अ, यहाँ पे v से जा रहा है, और फिर ये एक m by two से टकराया टकराया है जिसकी velocity vector v by two है और इनइलास्टिक कोलिजन हुआ है, तो बस मोमेंटम कंजर्व कर लो। सो नॉर्मल सी बात है, करते आ रहे हैं हम लोग हर सवाल में, यही हो रहा है। M into v is equal to plus m into v by two, mod wise बात कर रहे हैं, m plus m into v common, so v common की वैल्यू कितनी हो गई, थ्री we by four. तो सोचो वेलोसिटी v से कम है ना, तो पाथ कैसा हो जाएगा, एलिप्टिकल, तो ऑप्शन नंबर बी। चलो आओ क्वेश्चन नंबर टेन करते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन क्या कह रहा है कि two particles of equal masses m have respective initial velocities ui and ui plus j by 2 complete, uh, collide completely inelastically. Uh, the energy lost. देखो बेटा, पहली बात थोड़ा सा इसमें एम्बिग्विटी होती है इस सवाल में, जेई हर बार पूछती है और हर बार वो थोड़ा सा इसमें समझना, ये u by two से जा रहा था, ये u by two से इधर जा रहा है और u by two से इधर जा रहा है, इसकी रफ्तार दे चुका है u by two i cap plus j cap, तो मैंने डायरेक्ट ही बना दिया। जब कभी भी ऐसे कोलिजन्स आए कंप्लीटली इनइलास्टिक का मतलब, तो ई की वैल्यू जीरो होती है, और ई की वैल्यू जीरो का मतलब कि लाइन ऑफ इंपैक्ट के अलॉन्ग वेलोसिटी का कोई रिलेटिव कंपोनेंट नहीं होगा। बट JEE Mains में इसमें हमेशा थोड़ी सी एम्बिग्विटी होती है, वो कंप्लीटली इनइलास्टिकली का मतलब ये कहते हैं कि body will become one after collision, they they will become one, मतलब उनका सारे डायरेक्शन में वेलोसिटी का कंपोनेंट कोई रिलेटिव कंपोनेंट नहीं हो सकता, ये वो उसका शाब्दिक मतलब लेके चलते हैं, ठीक है। तो इसलिए कंफ्यूज मत होना इस सवाल में। तो मैं दोनों ही डायरेक्शन में वेलोसिटी को कंबाइन कर दे रहा हूँ, एक ही मान के चल रहा हूँ, ठीक है। तो इनिशियल मोमेंटम इस डायरेक्शन में बोले एक्स में कितना होगा, लेट सपोज कि दोनों बॉडीज टकराई, टकराने के बाद वेलोसिटी का एक कंपोनेंट वी वाई से चले दोनों और we x से चले, ये एम हो गया। एक्स डायरेक्शन में बोलो m u by two plus, sorry ये यू से जा रहा था ना, m u plus m into u by two x direction में, that is equal to two m into v x. M ने एम को थ्रू आउट मार दिया, सो we x की वैल्यू आ गई u plus u by two, u three u by two और बाई टू, तो थ्री you by four. उसी तरह से वी वाई की वैल्यू शुरू में इसका वेलोसिटी का कंपोनेंट तो जीरो ही था मोमेंटम के लिए, भी जीरो हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा एम you by two, बाद में हो गया two m into v y, M ने एम को मार दिया, so v y became equal to u by four. So final के अब एनर्जी लॉस बोल रहा है, तो initial kinetic energy minus final kinetic energy, initial kinetic energy कितने थे, half m u squared plus half m u by two का whole square plus u by two का होल स्क्वायर, है ना, ये इनिशियल काइनेटिक एनर्जी थे। तो पहले इसको निकाल लेते हैं, एम you square common ले लो, यहाँ पे बच गया half plus one by two, one by four plus one by four कितना, वन बाई टू, है ना।
तो ये हो जाएगा M U squared one by two plus one by four, ये हो गया थ्री बाई फोर। ये इनिशियल काइनेटिक एनर्जी हो गई। फाइनल निकाल लो, फाइनल कितना हो जाएगा, half into two M U X square plus U Y square, ये कितना है थ्री you by four का whole square plus U by four का होल स्क्वायर। तो ये कितना हो जाएगा, हाफ से हाफ काट लो, M into M into final K E, K initial K E final. So ये कितना हो जाएगा, nine U square by sixteen plus U square by sixteen, तो ten U square by sixteen ना, है ना, ten U square by sixteen. अब बस दोनों को माइनस कर लो डेल्टा के ई के लिए, तो एम you square common हो जाएगा तुम्हारा three by four minus ten by sixteen, तो एट बाई कितना हो जाएगा, फाइव बाई एट। तो ये आ गया तुम्हारा M U square eight L C M ले लीजिए, सिक्स माइनस फाइव, तो M U square by eight is the answer, direct, कोई खास बात नहीं इसमें, ठीक है। M U square by eight, तो ऑप्शन नंबर बी हो गया, ठीक है, ओके, क्लियर है। बस ये याद रखना, जो JEE Mains में अगर पूछते हैं तो कंप्लीटली इनइलास्टिकली का मतलब आपको लाइन ऑफ इंपैक्ट के अलोंग सिर्फ नहीं, आपको पूरे मोशन के दौरान आपको ये मान के चलना है कि after collision the body will become one and they will have the same component of velocity, be it in the line of impact और perpendicular to the line of impact. आओ क्वेश्चन नंबर 11 करते हैं। अब क्या है इसमें देखो, 11 करा, particle of mass m is projected with speed u from the ground at an angle theta uh, is equal to pi by 3 with respect to the horizontal. When it had reached the maximum height, it collides, uh, it collides completely inelastically with another, uh, particle of same mass and velocity ui. Okay, the horizontal distance covered by the combined mass before reaching the ground is. देखो कह रहा है कि 60 डिग्री पे प्रोजेक्टाइल को फायर किया गया, इसकी रफ्तार थी u इनिशियली, स्पीड कितना दिया है u, तो बोलो इस जगह पे ये एक और ऑब्जेक्ट के साथ आके टकरा रहा है और बराबर मास का है वो, ठीक है, दोनों का। इसी तरह के सवाल होते हैं यार, हर जगह देख रहे हो इसी यही आ रहा है। एम है, यहाँ पे आपको सिर्फ पता होना चाहिए कि यहाँ पे रफ्तार कितनी हो जाएगी, u cos 60, तो u by two यहाँ पे वेलोसिटी हो गई, और एक और ऑब्जेक्ट है जिसकी रफ्तार है u by two, तो एक m मास है वो u by two से जा रहा था, एक और मास था m का वो u से जा रहा था, दोनों टकरा गए, इसको पीछे बना लो, दोनों टकरा गए, टकराए इनइलास्टिकली। क्या टकराने के दौरान मोमेंटम कंजर्व रहेगा? बिल्कुल। टकराने के बाद का मोमेंटम, दोनों कंबाइंड मास चलेंगे तो क्या लिख लोगे, m into U by two plus M U is equal to two M into U V dash मान ले रहा हूं इसको। एम ने एम को मार दिया, three U by two is equal to two V dash, V dash is equal to three U by four. इस रफ्तार से एक मास चला, ठीक है, एक हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल है जिसका इनिशियल वेलोसिटी कितना है, थ्री you by four. तो रेंज का फॉर्मूला क्या होगा, range is equal to velocity into time of flight. तो ये क्या लिख लोगे, three U by four into time of flight कितना हो जाएगा, बोलो, time of flight U square by two G, यही होगा ना, sorry under root of two H by G. तो एच कैसे निकालोगे, एच मैक्स का फॉर्मूला क्या होता है, U square sine square theta by two G. तो यू कितना है बेटा, यू ही है, so U square sine square theta क्या आ जाएगा, three by four, root three by two होता है ना, अपॉन टू जी। तो इसको लिख लेते हैं three U square upon eight G, यहाँ पे लाके पुट कर दो। तो देखो उस हिसाब से आया होगा कुछ। हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस कवर निकालने के लिए कह रहा है, तो, अ, you will initial velocity और टाइम ऑफ फ्लाइट क्या होता है, under root of two H by G. तो टू एच तो यही हो गया, तो under root of two H by G करोगे तो ये कितना आ जाएगा, three two H by G, ये two into three U square upon eight G into G, ये हो गया है ना। अब यहाँ से बस बाहर निकाल ले रहा हूँ, ये फोर हो गया और अंडर रूट थ्री तो ऐसे ही हैगा, देखना गड़बड़ ना करूं। U by G, U by G बाहर निकला और ये टू भी बाहर निकल गया और अंडर रूट थ्री सही है, और ये हो गया थ्री you by four. तो three root three U squared, तो आंसर फाइनल कितना आ गया, three root three U squared, answer आ गया फाइनल आपका three root three U squared by eight G. Low projectile को किससे मिला लिया, कोलिजन से, कहीं पे भी मिला सकते हैं कुछ भी। आंसर कौन सा हो गया तुम्हारा, three root three U square by eight G, option number D. बोलो क्लियर है। लो प्रोजेक्टाइल को मिला लिया किससे, कोलिजन के साथ। बस याद रखना है कि ड्यूरिंग कोलिजन मोमेंटम कंजर्व होता है, ग्रेविटी को कोई इफेक्ट वहां पे होगा नहीं। बाकी प्रोजेक्टाइल की प्रॉपर्टी थी यहाँ पे, किस जगह पे वेलोसिटी हॉरिजॉन्टल थी, फाइनली लाइन ऑफ इंपैक्ट वो था। इनइलास्टिक कोलिजन में आपका क्या होता है, दोनों बॉडीज चिपक लेती हैं आके, ठीक है, that's it. चलो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व करते हैं।
ट्वेल्व क्या कह रहा है, a spring mass system mass m, spring constant k, natural length L rests in equilibrium on horizontal disc. The free end of the spring is fixed to the center of the disc. If disc together with spring mass system rotates about an axis with, uh, the relative change in the length. क्या कह रहा है देखो बेटा सुनो, कह रहा है कि spring mass system rests on in equilibrium on the horizontal disc. The free end of the spring is fixed is fixed at a distance, uh, is fixed, uh, at the center of the disc. If the disc together with the spring mass system rotates about its axis with an angular velocity omega and k is much much greater than m omega square, the relative change in the length of the spring is best given by. देखो एक यहाँ पे horizontal disc है, इसके सेंटर से एक मास स्प्रिंग को लटका दिया गया, यहाँ पे मास है, बस डिस्क घूम रही है, ठीक है। तो जाहिर सी बात है जब डिस्क घूमेगी तो इस पे एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगेगा, आपको स्लिपिंग नहीं कंसिडर करनी है, दोनों साथ साथ ही घूम रहे हैं ऐसे समझो आप। तो इस वाले डिस्क पे देखोगे तो क्या क्या फोर्स लग रहा होगा, सॉरी इस वाले मास पे देखोगे क्या क्या फोर्स लग रहा होगा, इधर की तरफ के एक्स और इधर की तरफ, इसका एक सवाल एक और आया था, m omega square, natural length दिया स्प्रिंग का, नेचुरल लेंथ एल दिया है, हाँ एल प्लस एक्स, तो बस अब वही आपको एक्स की वैल्यू निकालनी है, तो क्या लिख लेंगे आप, m omega square, uh, L plus x should be equal to K x, और यहाँ से क्या आ गई वैल्यू आपके, m omega square L is equal to x k minus m omega square. और क्या रहा condition, k is greater greater than m omega square, तो इसके रिस्पेक्ट में इसको उड़ा दो तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, m omega square L by k, m omega square, कुछ गड़बड़ क्या क्या, m omega square L, कुछ छूटा है क्या, natural length m omega square by k, क्या पूछ रहा है, एक second, the relative change in the length of the spring, अच्छा रिलेटिव चेंज पूछा है, तो पहले लेंथ कितनी थी, <clears throat> रिलेटिव चेंज पूछा है आपको, तो बेसिकली रिलेटिव चेंज का मतलब x by L पूछा है, रिलेटिव चेंज है ना, तो डेल्टा एल नहीं पूछा आपसे, आपसे डेल्टा एल बाई एल पूछा है, तो this is my delta L, तो delta L by L, x को मान लेते हैं डेल्टा एल है ना, तो delta L by L relative change पूछा आपसे, तो m omega square by k, ठीक है, तो आंसर क्या आ जाएगा बी, ठीक है। आओ क्वेश्चन नंबर थर्टीन करते हैं, लास्ट क्वेश्चन है ये।
क्या कह रहा है क्वेश्चन थर्टीन में? Planet A has mass m radius r, planet B has half the mass and half the radius of the planet. If escape velocity from planet A are V and VB, V and VB are n by 4, the value of n is. बहुत आसान क्वेश्चन है, बता चुका हूँ एस्केप वेलोसिटी। बोलो एस्केप वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या होता है? Under root of two G M by R, है ना। क्या कह रहा है कि planet A has mass m, तो वी ए क्या लिख लोगे? Under root of two G M by radius R कह रहा है, और वी बी क्या लिख लोगे? Under root of two G M by two, radius भी आधा कर दिया है ना, half the radius R by two, तो टू टू कट गया। देखो दोनों के एस्केप वेलोसिटी बराबर है, वी ए बराबर वी बी, तो V A by V B की वैल्यू क्या हो जाएगी? One. So V A by V B is equal to one, and उसकी वैल्यू कह रहा है एन बाई फोर, तो एन की वैल्यू कितनी हो गई? फोर, ऑप्शन नंबर डी। तो ये आपके तेरह सवाल हो गए कोलिजन के से रिलेटेड, ग्रेविटेशन से रिलेटेड, Circular Motion से रिलेटेड, जो भी आपके JEE Mains में आए थे। So we are done with this portion. अब नेक्स्ट टॉपिक जो होगा वो हम लोग जो उठाएँगे वो हम लोग ट्वेल्थ का उठाएँगे। नेक्स्ट टॉपिक हम लोग इलेक्ट्रोस्टैटिक्स उठाएँगे, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स एंड कैपेसिटर्स, ठीक है। तो वो मोस्ट प्रोबेबली कल या परसों तक मैं आपको, कल तो नहीं करूँगा, कल परसों आपको बना के दे दूँगा। बाकी आपको इससे से काफी हेल्प मिलेगा, आप इसको देखिएगा एक बार, और आई होप कि that will be helpful. So चलिए, रात बहुत हो चुकी है, मैं थक चुका हूँ काफी, तो चलिए गुड नाइट, ख्याल रखें अपना, ओके बाय बाय।